हेलो दोस्तों स्वागत है मेरे इस नई वीडियो में आसा करते हैं आप लोग स्वास्त और मस्त होंगे और अपने अपने कामों में बैस्त होंगे आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं six lines related बहुत ही important जानकारी जो कि बहुत ही important होने वाला है इस विडियों हम बात करने वाले हैं ठीकेदार और निमिधाया के बारे में जो कि आप लोगों को बहुत सारा कॉमेंट आता है ठीक है तो अप लूद लाश तक बने रहेगा ताकि आप लोगो सारा जनकारी दे सके ये रोड के बारे में हम बताएंगे कहाँ पर कोई सा काम कर पर दोपने वाला है सारा कुछ जानकारी मिलेगी ताप लाश तक बने रहेगा तो चलिए हम वीडियो को सुरू करते हैं हाथ होगा चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं इसने बताएंगे आप लोगों को निविदाएं और ठिकेदार के बारे में तो इस पर लिखा हुआ है निर्मान के लिए निविदाएं बोलिया आमतिरित करना सुरू कर दिया है जहरखंड और पच्छिम बंगाल खंडों के लिए अधिक सुचनाय प्रकासित होने पर इस अनुभाग को अपडेट किया जाएगा यानि जिस पर जो है अपडेट नहीं दिया हुआ है यानि कुछ कारण वास तो इसका भी बहुस में जो है यही पर एड कर दिया जाएगा जैसे ही एड करेगा तो आप लोग पता चल जाएगा मेरे चैनल के माधियम से ठीक है जारखन में है पेकेज 8 से लेकर 13 तक और पच्छिम बंगाल में पेकेज 14 और उसके बाद यानि 14 तक रखा गया उसके बाद अभी इसमें एड नहीं क्या गया है ठीक है जब काम स्टार्ट हो जाएगा तो इसमें भी काम होगी तो सारा कुछ जनकारी मिल जागी अभी जितना दिया हुआ है सारा कुछ आप लोग बताने का परियास करते हैं तो पहला पेकेज में लिखा हुआ है रेवासा गाओं के पास NH19 और वरानस्ति रिंग रोड के जंक्सन से खेटी गाओं के पास चंदोली केनपूर रोड के जंक्सन तक किलोमीटर जो है 0 किलोमीटर से लेकर 27 किलोमीटर तक बनने वाला है ठीक है यह जो है उतर परदेश पेकेज 1 का है इस रोड को बनाने वाला ठेकेदार का नाम है N.K.C. परियोजनाय ठीक है एन केसी परियोजनाए दूसरा पेकेज की बात करें दूसरा पेकेज में है खेटी गाओं के पास चंदोली चैनपूर रोड के जंक्सन से पलका गाओं के पास भववा अंधोरा रोड के जंक्सन तक किलोमीटर की बात करें 27 किलोमीटर से लेकर 54 किलोमीटर तक ठीक है अगला पेकेज की बात करें अगला पेकेज जो है तिसरा नमबर है इसमें लिखा हुआ है भववा अधोरा रोड के साथ भेरो पूर गाउं से पॉनकी गाउं तक जंग्शन किलोमीटर इसमें दिया हुआ है 54 किलोमीटर लेकर 90 किलोमीटर तक इस पर ठेकेदार काम करने वाले है PNC इनफ्राटेग जो पेकेज 2 में था वही पेकेज 3 में भी काम करने वाले है ठीके चोंथा पेकेज की बात करें वीवरन की परतिछा है यानि इसमें जो है गाईज वीवरन नहीं दिया गया है इसको ज नहीं आया हुआ है, पेकेज 5 की बात करें, तो पेकेज 5 में लिखा हुआ है, मालपूरा गाउं में NH 119 के साथ जंग्षन किलोमीटर 105.300 से किलोमीटर 116.0 तक लेरुआ गाउं तक निविदाएं रद और NH 119 पर चार लेन असपर सहित असपर की लंबाई 6.6 किलोमीटर इसमें भी जाइज, सिप अपडेट दिया हुआ है, कहां तक बनने वाला है, और इसमें ञिविदाएं और ठेकेदार जो इसमें लिए वे थे, उसको राद कर दिया गया, कुछ खार नुमास जो राद किया गया है, अब पता ने क्यों किया गया है, तो इसका भी जब भी अप अनार बांसालिया गाउं गाउं जो है गाईज बहुत अलग अलग है कहीं पर मिश्टेख हो रहा तो इसके लिए माफी चाहते हैं और इसमें किलोमेटर लिखावा है एक सो सोलो किलोमेटर से लेकर एक सो एकाउन पॉइंट दो सो किलोमेटर तक ठीक है और इसमें ठेकेदार काम करने वाले हैं पी एनसी इनफ्राटेक ठीक है जो पहले ही दो ठेकेदार लिये हैं उसा ही जो है पी एनसी इनफ्राटेक पेकेज 6 को भी काम करने वाले हैं ठीक है अगला package है सात्वा सात्वा package में लिखा हुआ है अनार बांसलिया गाउं से सागरम पूर गाउं किलोमीटर दिया हुआ 181.200 से किलोमीटर 184.700 किलोमीटर और इसमें निविदाएं और ठिकेदार की बात करें तो लिखा हुआ है GR Infra Projects GRIL ठीक है अगला package जो है आठवा package है और इस पर लिखा हुआ है सोन पूर बीघा गाउं से चत्रा के निकट NH 22 चत्रा बाइपास के जंग्सन तक किलोमीटर दिया हुआ है 184.700 से किलोमीटर 222 किलोमीटर तक और इसमें निविदाय और ठेकेदार काम करने वाले है TTIPL RVNL ठीक है अगला package है package निमबर नौवा जिस पर लिखा हुआ है 14 से दिवरिया गाउं में NH 100 के साथ जंग्सन तक किलोमीटर दिया हुआ है 222 से किलोमीटर 233 तक इस पर जो है काम करने वाले ठिकेदार का नाम है राम कृपाल सी reconstruction private limited ठीक है राम कृपाल सी Construction private limited अगला package का नाम है 10 जोगी इस पर लिखा हुआ दिवरिया गाउं से 253 किलोमीटर से 288 तक और इस पर जो है निविदायां ठिकेदार काम करने वाले AHG Infra Engineering Limited अगला है पेकेज नमर गारवा जिस पर लिखा हुआ है डोनो रेशान गाउं से बोंगा बार गाउं में NH20 के साथ जंक्सन तक किलोमीटर दिया हुआ 286.600 से लेकर 325.500 किलोमीटर तक इस पर जो है काम करने वाले हैं ठिकेदार निविदाय है Single India और अगला पेकेज का नाम है बारमा पेकेज जिस पर लिखा हुआ है बोंगा बार गाउं से NH20 के साथ जंक्सन से लेपो गाउं के NH320 के साथ जंक्सन तक किलोमीटर दिया हुआ है 325.500 से किलोमीटर 308.500 तक ये भी जो है Single India के ठिकेदार काम करने वाले हैं जो कि पेकेज नंबर गार्व में ठिकेदार काम करने वाले हैं ठिके अगला पेकेज है पेकेज नंबर तेरवां ठिके तेरवां पेकेज में लिखाऊ है लेपो गाउं से NH320 के साथ जंग्सन से कमलापूर गाउं जारखन पच्छिम बंगाल सीमा तक किलोमेटर दिया है 358.500 से किलोमेटर 387.200 किलोमेटर यही जो है पेकेज निमर 13 हम लोग का गाउं पड़ता है हम लोग का गाउं भी जो है यही ठिकेदार निमिदाएं जो हम लोग का गाउं का भी जो है रोड जहां से पास हुआ है अगला बताएंगे आगे लिखा हूआ अबडेट के आ गया 8 जुलाई 24 उसको अबडेट के आ गया था 8 जुलाई 24 ठिके कोई प्रस नहीं या कोई दिरिश्टी है तो आप लोग कॉमेंट करके बता सकते हैं ठीक है अगला जैसे ही अपडेट आता है पच्छिम बंगाल का उसका भी अपडेट देंगे क्योंकि लास्ट जो है 13 पेकेज में बाटा गया भी तक जारखन तक ठीक है पच्छिम बंगाल कभी यहाँ पर कोई अपडेट नहीं दिया गया है जैसे कुछ अपडेट आता है तो आप लोग जरूर बताएंगे तो चलिए इस वीडियो को यहें पर स्माप्त करते हैं आई होप आप लोगो यह वीडियो पसंद आयोगा पसंद आयोगा तो अपने दोस्तों का जरूर स सके तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर रखते हैं तब तक के लिए जैन जै भारत वंदे मातरम जोहार जार्खन जै जार्खन